के वी एस प्रवेश के लिए कौन आवेदन कर सकता है इन लोगों के बच्चों को केंड्रिय विद्यालियों में एड्मिशन लेने के लिए सबसे पहले प्रात्मिक्ता दी जाती है। आपको बता दे कि केंद्र विद्यालियों के लिए पहले एडमिशन उन बच्चों को मिलता है जिनके माता पिता केंद्र सरकारी कर्मचारी हो, सेना से रिटायर हो गए हो, एक्स सॉर्विसमन हो या जो विदेश में रह रहे एमपलाईज के बच्चों हो उन्हें पहले सेले क किया जाता है जो लोग देश में हाई ऑर्गनिजेशन संस्थानों में काम कर रहे हैं, उन करमचारेओं को भी पहले प्रेठरेंस दिया जाता है। देश में रह रहे बहार विदेश की लोग जो सरकारी कामों के लिए यही होंगे और जिन बच्चों के माता पिता राज्य सरकार कार्यालैों में कारे कर रहे होंगे चौथी प्रात्मिक्ता सिंगल गर्लक चाइल्ड कोर्टा को दी गई है यानि वैसे तो कक्षा दो से आग तक एडमिशन श्रेनी के अनुसार होता है यदि सीथ खाली होती है तो हर श्रेनी में लात्री सिस्टम का उप्योग किया जाता है जिसमें कक्षा च्छे के लिए एकल बाले का कोटा शामिल किया गया है वह कर्मचारी जो नीजी प्राइविट और स्वरोजगार सेल्फ एम्प्लॉइट वाले व्यक्तियों के बच्चों को दी जाती है किंड्री विद्याले एडमिशन है तो जरूरी दस्तावेज आवेदक को आवेदन करने के लिए कप्षा एक में एडमिशन ले रहे बचे के लिए ऑफ्वारिजेद अथ्वारिती से जारी बचे का जन्म प्रमान पत्र जो भी अभिभावक सेना से जुड़े है उनका रिटायर होने का सर्थिफिके पिछरी वर्द के बच्चों के लिए जाती प्रमान पत्र जिन छात्र के माता पिता के वी संघत्थन में काम कर रहे है उनके संबंध होने का सर्थिफिके अनिवारिप